Hello friends, good morning. यार दोस्तों, मैंने कि जैसे आपको कल बताया था मैं जाने वाला हूं देहरादून। मैं पहुंच गया अपने रूम पे, आपको दिख रहा होगा वही सेटअप क्या कहेंगे, वही रूम दिख रहा होगा आपको। तो यार यहाँ पे मैं आज सवेरे पहुंचा 6 बजे अपने रूम पे, फिर उसके बाद सोया, थका था, फिर उसके बाद मैंने फ्रेश व्रेश होया, अभी खाना खा के आया हुआ हूँ। तो यार चलिए आज की वीडियो में यहाँ शुरू करता हूँ। यहाँ पे मैं आप सभी व्यूवर्स के लिए टॉपिक लेके आया हूँ। यहाँ पे हर साल, मतलब हर साल नहीं कहेंगे, इंटेल यहाँ पे अपना नए नए प्रोसेसर लॉन्च करती है। i3, i5, i7, Pentium, dual core, ये सब आपने सेलरॉन, इनकी सीरीज देखी होगी। इसमें यहाँ पे यार आपने बहुत सारे प्रोसेसर देखे हैं। तो चलिए आज मैं इसी चीज़ के बारे में बात करूंगा, ये प्रोसेसर कैसे बनते हैं, क्या है इसके, कौन सा प्रोसेसर आपको लेना चाहिए आपके कंप्यूटर के लिए और आपके डेस्कटॉप के लिए या आपके लैपटॉप्स के लिए, कौन सा प्रोसेसर यहाँ पे आप लोग के लिए बेस्ट रहेगा। तो प्लीज़ आज की आप मेरी पूरी की पूरी वीडियो को अंत तक देखें, इसकी बिल्कुल ही मत करिएगा, कहीं छोड़ के मत जाइएगा, आंखें डटा लीजिए, बिल्कुल फोकस रखिए। तो चलिए यार यहाँ पे बात शुरू करते हैं, तो चलिए आगे बढ़ते हैं। यार सबसे पहले यहाँ पे बात करते हैं इंटेल की। सबसे पहले यहाँ पे पेंटियम, ड्यूअल कोर, यहाँ पे आपने ड्यूअल कोर सीरीज के देखे होंगे पेंटियम के, और यहाँ पे सेलरॉन के देखे होंगे आपने, ये सब इंटेल की ही सीरीज है। तो यार उसके बाद यहाँ पे i3 आया, i5 आया, i7 आया, अब यहाँ पे i9 भी चल रहा है मार्केट में, पर वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस वाला है। ऐसा नहीं है कि i7 में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस नहीं आई है, उसमें भी आई है, पर i9 में यहाँ पे एडवांस लेवल में आपकी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को काम में लिया जाता है। तो सबसे पहले बात करते हैं इंटेल की। बहुत बड़ी कंपनी है AMD के मुकाबले, जैसे कि मैंने आपको कंपैरिजन बताया था एक इंटेल वर्सेस AMD का, उसको आपको लिंक मिल जाएगा ऊपर, आप वहां पे जाके वो देख सकते हैं। यार मैंने जैसे आपको बताया इंटेल बहुत बड़ी कंपनी है, बहुत बड़ा उसने मार्केट कवर करके रखा है कंप्यूटर या लैपटॉप्स के फील्ड में, और धीरे धीरे वो मोबाइल फोन्स में भी यहाँ पे कदम बढ़ा रही है, जैसे यहाँ पे स्नैपड्रैगन बढ़ा रहा है अपना लैपटॉप्स के ऊपर, तो यार वैसे ही यहाँ पे इंटेल बढ़ा रहा है अपना मोबाइल फोन्स के अंदर। तो यार सबसे पहले हमें बात करते हैं आपके i3 processor की। यार सबसे पहले मैं आपको रेफर करूंगा या प्रेफर करूंगा यहाँ पे आप सभी को, अगर आप एक नॉर्मल टास्क करते हैं, मान लीजिए अगर आप नॉर्मल घर में जो टास्क करते हैं, फाइल बनाना, एक्सेल फाइल बनाना, माइक्रोसॉफ्ट में जो थोड़े बहुत टास्क होते हैं, वीडियो मूवी देखना, तो यार यहाँ पे आपको i3 processor ही लेना चाहिए। अब i3 processor क्यों लेना चाहिए? क्योंकि आपका उतना बड़ा हैवी टास्क ही नहीं है, ठीक है। आपको i3 processor लेंगे तो आपको यहाँ पे 4 GB की रैम मिल जाएगी, ठीक बात। और यहाँ पे अगर आप i5 में जाएंगे, i5 में अगर आप कोई, मान लीजिए अगर आप वीडियो एडिटिंग करते हैं या आप कोई फोटो एडिटिंग करते हैं या आपको कुछ ऐसा वर्क चाहिए कि मान लीजिए इसमें आपको बहुत हैवी टास्क करना पड़ता है, तब आप जाइए यहाँ पे i5 में।
अब यहाँ पे i7 में आप तब जाइए जब आपका टास्क बहुत ही बड़ा हो। मान लीजिए कि अगर आपको फोटो एडिटिंग और वीडियो एडिटिंग, गेमिंग करनी है, हाई लेवल में गेमिंग करनी है, मान लीजिए उसके ग्राफिक्स बहुत तगड़े होने चाहिए, तो यार यहाँ पे आप जा सकते हैं i7 के साथ। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं इनकी Generation की। यहाँ पे आपने देखा होगा i3 में first generation, second generation, third generation, fourth generation, fifth generation. यहाँ पे आपका प्रोसेसर होता है, प्रोसेसर में आपके ट्रांजिस्टर लगे होते हैं। अब Generation का मतलब, मान लीजिए अगर आपका फर्स्ट Generation का प्रोसेसर है तो वो i3 का प्रोसेसर तो है पर वो इतना बड़ा होगा, पहले उसका साइज देखेंगे, वहां पे Generation होता है। मान लीजिए जितनी ज़्यादा Generation होगी उतना उस प्रोसेसर का साइज कम होगा। मान लीजिए अगर जैसे आपका है बस 7 Generation या 8 Generation चल रही है तो 7 के मुकाबले 8 Generation वहां पे बहुत अच्छी है क्योंकि उसका साइज छोटा है और यहाँ पे पावर एफिशिएंसी कम है, मतलब यहाँ पे वो आपको बहुत अच्छी बैटरी लाइफ भी प्रोवाइड करेगी आपके लैपटॉप्स में या आपके कंप्यूटर में। और यार बेसिकली यहाँ पे अगर आप लैपटॉप लेने जा रहे हैं, लैपटॉप के कंपेयर यहाँ पे आप डेस्कटॉप को देखते हैं तो डेस्कटॉप की स्पीड यहाँ पे ज़्यादा होती है, क्योंकि यार सारे प्रोडक्ट, सारे उस पर पार्ट जो होते हैं वो अलग अलग होते हैं, सबका काम अलग अलग होता है, सबको अच्छी से जगह मिलती है काम करने के लिए, और यहाँ पे उनकी स्पीड भी बहुत ज़्यादा होती है कंपैरिजन आपके लैपटॉप्स के मुकाबले में। तो यार मैंने यहाँ पे प्रेफर करा आपको जैसा टास्क करना है, जैसी आपको परफॉर्मेंस आपको लानी है, मतलब आप गेमिंग करना चाहते हैं i7 में भी जा सकते हैं, i5 में भी जा सकते हैं। और अगर आपको कोई नॉर्मल टास्क करना है, मतलब आप गेमिंग करते हैं, नॉर्मल छोटी मोटी गेमिंग करते हैं, या अगर वीडियो सॉन्ग चलाते हैं, मूवीज चलाते हैं, तो यहाँ पे आप i3 में भी जा सकते हैं। आपको कोई हैवी यहाँ पे लैपटॉप्स लेने की ज़रूरत नहीं है, हैवी डेस्कटॉप लेने की ज़रूरत नहीं है। तो यार यहाँ पे आप जा सकते हैं जैसी आपकी रिक्वायरमेंट है। जैसे कि मैंने आपको बताया जो इंटेल है बहुत बड़ा उसने मार्केट कवर कर लिया है AMD के मुकाबले। अब AMD ऐसी नहीं है, AMD कोई छोटी मोटी कंपनी नहीं है, उसने भी इस साल राइजन का एक अपना CPU launch किया है जो यहाँ पे बहुत ही अच्छी बीट दे सकता है, बहुत ही अच्छा यहाँ पे टक्कर दे रहा है आपका i7 i5 processor को। तो यार राइजन भी यहाँ पे बहुत कम नहीं है, राइजन भी बहुत अच्छा है। AMD का जो प्रोसेसर है उसके मुकाबले, मतलब आप कह सकते हैं इसमें टक्कर चल रही है। ऐसा नहीं है कि आप कह सकते हैं राइजन अच्छा है, आप कह सकते हैं i7 अच्छा है। तो यार यहाँ पे आप पे डिपेंड करता है आप कौन से प्रोसेसर लें। और यार सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे प्रेफर करूंगा, अगर आप 20 से लेके नीचे, 20 से नीचे मतलब 10,000, 15,000, 20,000 अगर ऐसा लैपटॉप लेना चाहते हैं तो आप जाइए राइजन के साथ, नहीं राइजन नहीं AMD के साथ। और अगर आप लेते हैं 30 से ऊपर वाले तो आप जाइए इंटेल के साथ, क्योंकि यार इंटेल की आपको क्वालिटी अच्छी मिलेगी, बैटरी परफॉर्मेंस भी अच्छा मिलेगा और यहाँ पे लैग भी कम देखने के लिए मिलेगा। और आप जाते हैं AMD के साथ तो यार वहाँ पे आपको बैटरी लाइफ उतनी नहीं मिलेगी, क्योंकि उसके जो प्रोसेसर है उतनी अच्छी आपको बैटरी लाइफ नहीं प्रोवाइड करते हैं, क्योंकि उसमें ट्रांजिस्टर जो है, उसका जो प्रोसेसर का साइज है वो बहुत बड़ा है, उसको इलेक्ट्रॉन बहुत तेज तेज भागते हैं इधर से उधर, उनको ज़्यादा टाइम लगता है तो बैटरी भी ज़्यादा कंज्यूम करते हैं। तो इसलिए यहाँ पे आपको मैं प्रेफर करूंगा कि आप वहाँ पे लीजिए इंटेल का, अगर 30 से ऊपर ले रहे हैं, और अगर 20 या 25 तक ले रहे हैं तो आप जा सकते हैं यहाँ पे 25 में भी यार आपको इंटेल मिल जाता है, पर आप यहाँ पे AMD में जा सकते हैं 20 से नीचे वालों में, ऊपर मत जाइएगा, वहाँ पे आपको इंटेल का ही लेना चाहिए। तो यार यहाँ तो रही ये बात, आपको कौन सा प्रोसेसर लेना चाहिए इंटेल की, यहाँ पे क्या है मार्केट में डिमांड, वो तो सब आपको पता लग गया है। आप भी जब भी जाते हैं लैपटॉप लेने के लिए मार्केट में, तो वहाँ पे आपको जो उसके सेल्समैन होते हैं, वो आपको यार वहाँ पे बहुत मतलब हाइप बना लेते हैं, भाई ये वाला लीजिए, ये वाला लीजिए, जो आप कहेंगे हाँ भाई ये अच्छा है। आपने कहा एसर का अच्छा है तो भी कहा हाँ एसर का अच्छा है, आपने कहा आसूस का अच्छा है तो आसूस का अच्छा कहेगा, HP का अच्छा है कहा आपने तो वो HP का ही अच्छा है कहेगा। ऐसा नहीं कहेगा कि इसमें आपको कम प्रोडक्ट मिल रहे हैं, यहाँ पे आपको कम स्पेसिफिकेशन मिल रही है, आपको यहाँ पे बहुत कम चीज़ें मिल रही हैं। अगर जहाँ आपको बेस्ट ऑफ डील प्रोवाइड करती है जो कंपनी, आप उसी के पास जाइए, आप यहाँ पे कोई अदर कंपनीज में मत जाइए। मैं यहाँ पे रिकमेंड करता हूँ आप सभी व्यूवर्स को। तो बस यार यही सब था इस वीडियो में, आप समझ गए होंगे कि यहाँ पे आप सभी व्यूवर्स के लिए कौन सा यहाँ पे आपका प्रोसेसर अच्छा है इंटेल में i3, i5, i7। यहाँ पे मैंने आपको Generation के बारे में बता दिया। वैसे ही आपका i5 में भी Generation आती है 1 2 3 4 5 6 7 8 Generation, और वैसे ही 7 में आती है 1 2 3 4 5 6 7 8 9, 9 नहीं 8 Generation तक ही है अभी, पर 9 में काम चल रहा है। और यहाँ पे आपका इंटेल का i9 processor भी आ गया है मार्केट में, बहुत हायर, मतलब अगर आपको जैसे कि i9 यार आप लोगों के लिए नहीं कह सकते, हम मेरे जैसे के लिए भी नहीं है i9, ऐसा नहीं है मेरे जैसे, मेरे लिए है i9, मेरे लिए भी नहीं है। अगर आप i7 तक जाते हैं तो आपके लिए बहुत अच्छा है, बहुत अच्छी आपको स्पीड प्रोवाइड करके देगा i7 processor. तो बस यार यही सब था इस वीडियो में। अगर आपका कोई क्वेरी हो, कोई क्वेश्चन हो, आप मेरे नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछिएगा। और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ मेरी वीडियो को शेयर करें अपने दोस्तों के साथ इतना बड़ा दिल खोल के, और यहाँ पे वीडियो के नीचे कमेंट करें, कुछ भी समझ में नहीं आता है, कुछ समझ में आता है, आपको अच्छी लगती है, बुरी लगती है, कैसी भी लगती है, नीचे जाके कमेंट करिए कमेंट बॉक्स में। तो बस यार यही सब था इस वीडियो में। और अगर मेरे चैनल में नए आए हैं तो आप तो नीचे रेड कलर का बटन है ऐसे सब्सक्राइब का, तो उसको आप नीचे जाके रेड कलर का बटन है दबा दीजिए, घंटा भी मार दीजिए ऐसे करके टंग करके। तो बस यार यही सब था इस वीडियो में, आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।